नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन अब यूक्रेन पर कब्जे की जल्दी में दिख रहे हैं और उनके आदेश पर रूसी सेना ने यूक्रेन पर हमले की तादाद को बढ़ा दिया है और इसी बीच रूसी सेना का T O S one Buratino rocket launcher भी यूक्रेन की ओर जाता नजर आया है और यह rocket launcher इतना खतरनाक है कि दुश्मनों के फेफड़ों तक को भी फाड़ कर रख सकता है। तो दोस्तों, इस rocket launcher के बारे में जानने से पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, यूक्रेन के साथ जारी लड़ाई के बीच रूस ने T O S one Buratino rocket launcher को तैनात करना शुरू कर दिया है और बताया जा रहा है कि ये thermobaric rocket launcher दुश्मन सैनिकों के आंतरिक अंग और फेफड़ों को फाड़ सकते हैं और इनकी कुछ यूनिट को हाल में ही यूक्रेन की तरफ जाते हुए भी देखा गया है और यह रूस का सबसे घातक गैर परमाणु हथियार है और दावा किया जा रहा है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन पर जल्द से जल्द कब्जा करना चाहते हैं और उन्हें अनुमान था कि यूक्रेन के साथ लड़ाई एक से चार दिनों में जीती जा सकती है, लेकिन पश्चिमी देशों के समर्थन और नाटो के हथियारों के दम पर यूक्रेनी सैनिक पीछे हटने को राजी नहीं है और पिछले 24 घंटों से भी ज्यादा समय से रूसी सेना यूक्रेन की राजधानी कीव पर कब्जे की कोशिश कर रही है, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली है और ऐसे में पुतिन का आदेश है कि चारों तरफ से हमले की तादाद को बढ़ाकर यूक्रेन को जल्द से जल्द घुटनों पर ला दिया जाए। और इस rocket launcher को बेलगोरोड के पास यूक्रेन की ओर जा रहे एक ट्रक के ऊपर लदा हुआ देखा गया है। रूसी भाषा में टीओएस का मतलब है तेज आग की लपटें फेंकना और tos one buratino एक फ्यूल एयर एक्सप्लोजिव से हमला करने वाला rocket launcher है। और पश्चिमी देशों ने भी आशंका जताई है कि रूस अब यूक्रेन पर कब्जा करने के लिए खतरनाक हथियारों की तैनाती कर रहा है और रूसी सेना को अंदेशा नहीं था कि उसे यूक्रेन में भारी प्रतिरोध का सामना करना पड़ेगा और अगर रूस समय पर यूक्रेन पर कब्जा नहीं कर पाता है तो रूस अंधाधुंध हिंसा करेगा और यह हथियार शहरी क्षेत्रों में लड़ाई के दौरान बड़ी भूमिका निभा सकता है। tos one buratino Soviet संघ के जमाने का मल्टीपल rocket launcher है और यह हथियार 1988 से रूसी सेना में तैनात है और इस हथियार का इस्तेमाल रूस, अजरबैजान, आर्मेनिया, अल्जीरिया, सीरिया और इराक की सेना करती है। और इस rocket launcher ने सोवियत युद्ध, अफगान युद्ध और नागोर्नो काराबाख युद्ध और दूसरा चेचन युद्ध, इराक युद्ध और सीरियाई गृह युद्ध और डोनबास युद्ध और 2020 के नागोर्नो काराबाख युद्ध में अपनी ताकत का प्रदर्शन कर चुका है। और इस हथियार को सोवियत संघ के जमाने की हथियार निर्माता कंपनी ओमस्क ट्रांसमाश डिजाइन ब्यूरो ने 1988 में बनाया था। और इस हथियार का वजन तिरालीस टन है और इसकी लंबाई 9.5 मीटर है और चौड़ाई 3.6 मीटर है और ऊंचाई 2.22 मीटर है और इसे ऑपरेट करने के लिए तीन चालक दल की जरूरत पड़ती है और इसमें 220 mm कैलिबर का रॉकेट इस्तेमाल किया जाता है और यह rocket launcher 15 सेकंड में 30 रॉकेट दाग सकता है और इसका प्रभावी फायरिंग रेंज 500 से 3500 मीटर माना जाता है। और इस हथियार का विस्फोट बिल्डिंग या किसी बंकर में बैठे सैनिक को भयानक तरीके से मार या अपंग बना सकता है। और tos one rocket system 200 by 300 metre blast zone के भीतर सब कुछ मिटा देता है और इसके रॉकेट का विस्फोट आंतरिक हड्डियों को तोड़ सकता है और इससे आंखों पर इतना ज्यादा प्रेशर पड़ता है कि वे फूट जाती हैं और इससे शरीर के अंदरूनी अंगों में भी खून बहने लगता है। और इतना ही नहीं, यह रॉकेट सिस्टम कान के पर्दे, आंत और अन्य आंतरिक अंगों को फाड़ सकता है। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस के इस खतरनाक रॉकेट के बारे में, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें छूटे नहीं, सभी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।